नमस्कार। दिल्ली में मोदी सरकार हैट्रिक की तैयारी में है और लखनऊ में यहाँ के सांसद Rajnath Singh जी भी तीसरी दफा इस सीट को जीतने की कोशिश कर रहे हैं। जिस दिन उन्होंने अपना नामांकन भरा, उन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला। राजनाथ जी, स्वागत है आपका आज तक और इंडिया टुडे पर। और किसी भी प्रत्याशी के लिए नामांकन वाला दिन बहुत अहम होता है, तो ऐसे दिन पर आपने हमारे लिए वक्त निकाला, शुक्रिया आपका। आप दो दफा यहाँ पर पहले भी चुनाव जीत चुके हैं, चौदह में और उन्नीस में। जब आप तुलना करते हैं पहले के दो चुनाव में, इस बार लखनऊ की लड़ाई को पहले की तुलना में आप क्या फर्क पाते हैं, क्या आपको लगता है कि सेम?
वैसे मैं समझता हूँ कि कल से ही आप लखनऊ में हैं और चूँकि पत्रकारिता जगत से जुड़े हुए हैं आप, तो निश्चित रूप से आपने लोगों से संपर्क किया होगा और यहाँ की राजनीतिक स्थिति का जायजा लिया होगा आपने। मुझे विश्वास है कि पहले भी यहाँ की जनता का विश्वास मुझे प्राप्त था और इस बार भी पहले से कहीं अच्छा परफॉर्मेंस इस बार के चुनाव परिणाम का रहेगा, ऐसा मेरा विश्वास है।
सर, पहले दो चरण का जो मतदान रहा उसका एक फीचर निकल के आ रहा है कि इस बार लोगों में उस तरह का जोश और जुनून नहीं है वोटिंग को लेकर जो कि 2014 और 19 में था। पिछले चुनाव से करीब चार परसेंट दोनों फेजेस मिला के वोटिंग परसेंटेज डाउन है। इसको आप कैसे देखते हैं, क्योंकि आप चुनाव के बहुत अच्छे विश्लेषक भी हैं, वोटिंग परसेंटेज जो घट रही है उसको आप कैसे देखते
देखिए, वोटिंग परसेंटेज घटने का एक कारण तो गर्मी भी है, लेकिन उसके साथ साथ जो आपने कहा कि लोगों के अंदर उत्साह नहीं है, तो लोग यह मानकर चल रहे हैं कि चाहे जो कुछ भी हो, पहले से कहीं अधिक अच्छी मेजॉरिटी से इस बार फिर से मोदी गवर्नमेंट बनने जा रही है। ये लोगों को पक्का विश्वास है, भरोसा है। और उसके अतिरिक्त जो अपोजिशन से का समर्थक जो मतदाता है, मैं समझता हूं कि उसके अंदर कुछ हताशा निराशा है कि अपोजिशन को जैसा परफॉर्म करना चाहिए इस बार के चुनाव में वो नहीं कर पाएगा। इस कारण जो उनके समर्थक हैं उनके अंदर भी जो उत्साह चाहिए, जो उमंग उमंग चाहिए, वो नहीं है। वो मानकर चल रहे हैं कि अब तो यार बीजेपी जीत ही रही है तो हम वोट देने के लिए क्यों जाएं।
हैं? इसकी दूसरी थ्योरी यह है कि बीजेपी के समर्थकों में उतना जोश और जुनून नहीं है जो कि पिछले था, क्योंकि उसमें से कुछ जैसे कुछ लोगों ने कहा कि ये ना, ये जो हमारा लोकल सांसद है इससे मेरी बड़ी नाराजगी है, मोदी जी की तो आ ही रही है चार सौ सीटें, इस एक को हरा देते तो तीन सौ निन्यानवे आएँगी।
नहीं नहीं, ऐसा ऐसा ऐसा, ऐसा नहीं है। इस बार केवल प्रत्याशी को देखकर लोग वोट नहीं दे, दे रहे हैं, बल्कि भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी को भी देखते हुए लोग अपना मतदान कर रहे हैं, क्योंकि लोग ये महसूस करते हैं कि इस हमारे प्रधानमंत्री ने देश का कद दुनिया में ऊंचा किया है, अंतर्राष्ट्रीय जगत में भारत के मान सम्मान को बढ़ाया है।
इस कारण लोग प्रत्याशी से नाराजगी हो सकती है, उसको दरकिनार कर हमें प्रधानमंत्री मोदी जी को बनाना है, इस सोच के आधार पर लोग मतदान कर रहे हैं।
सर, 2014 में लोग बदलाव चाहते थे, कांग्रेस, यूपीए और मनमोहन सिंह को हटाना चाहते थे, तब वोट पड़ा। 2019 में पुलवामा, बालाकोट के बाद एक नेशनलिस्टिक फर्वर था, उस पर वोट पड़ा। क्या आपको लगता है कि ये वाला जो इलेक्शन है वो नेशनल इश्यूज और लोकल इश्यूज का एक मिक्स है? जी, नेशनल प्रेसिडेंशियल एक तरह से तो इलेक्शन है ही, पर 10 साल के बाद लाजमी तौर पे कुछ अब लोकल एंटी इनकम्बेंसी की सुबुकाहट जगह जगह पे अब नजर आ रही।
मुझे यदि लोकल कहीं पर जो एंटी इनकम्बेंसी होगी भी, तो मैं कह रहा हूं ना कि इन सब सारी चीज़ों को दरकिनार करते हुए लोग केवल एक ही है सोच कि हमारे देश का मस्तक सारी दुनिया में ऊंचा होना चाहिए, और इस काम को यदि कोई कर रहा है और कोई कर सकता है तो केवल मोदी जी कर सकते हैं। इस सोच के आधार पर लोग अपना मतदान कर रहे हैं।
आप क्षत्रिय समाज से आने वाले देश के सबसे वरिष्ठ नेताओं में एक हैं। हमने जब से पुरुषोत्तम रूपाला जी ने बयान दिया गुजरात में, आ, उसके बाद क्षत्रिय समाज में कुछ नाराजगी हमें नजर आ रही है। अलग अलग जगह पे, राजकोट में, राजस्थान में, पश्चिम उत्तर प्रदेश में रैलियां भी हुई, कुछ लोग तो आपकी गाड़ी के सामने भी कैवलकेड में आ गए। इसको आप कितना बड़ा एक इशू मानते हैं? और आपको एक तरीके से जिम्मेदार भी बनाया गया कि भाई थोड़ा ठंडा कीजिए कि नाराजगी खत्म हो।
नहीं नहीं नहीं, ऐसी कोई जिम्मेदारी मुझे नहीं दी गई है और न मुझसे किसी ने कहा है कि इन सब सारी चीज़ों को ठंडा करिए, क्योंकि जीवन में यदि मैंने राजनीति की है तो जाति, पंथ और मजहब की राजनीति नहीं की है, इंसाफ और इंसानियत की राजनीति की है। जस्टिस और ह्यूमैनिटी हमारी राजनीति का आधार रहा है। लेकिन हाँ, जाति प्रथा है, हमारी भी जाति है और उस जाति का होना हमारे लिए भी अपने गौरव की बात है। ऐसा नहीं है कि उसको लेकर मुझे कोई आ, किसी प्रकार की कोई ग्लानि हो। लेकिन मेरा विश्वास है कि इस समाज के लोगों ने सदैव उनका जीवन पूरा जो है इस राष्ट्र के लिए समर्पित रहा है। राष्ट्र की सुरक्षा, राष्ट्र के मान सम्मान, स्वाभिमान के लिए सदैव जब भी जरूरत पड़ी है तो फ्रंट पर रहकर इन लोगों ने लड़ाई लड़ी है। इस बात को ध्यान में रखते हुए मैं पूरी तरह से आश्वस्त हूं कि जिस तरीके से हमारे प्रधानमंत्री अंतर्राष्ट्रीय जगत में भारत की प्रतिष्ठा को बढ़ा रहे हैं, तो वह कौम भी मोदी जी के साथ रहेगी, उनको अपना पूरा समर्थन देगी।
तो उनका आरोप यह है कि गुजरों को या जाटों को ज्यादा पार्टी तवज्जो दे रही है, जिस तरह से एक तरीके से प्रोमिनेंस मिलना चाहिए राजपूतों को, ठाकुरों को, वो नहीं मिल रहा।
देखिए, हर चुनाव में होता है, कभी किसी कभी किसी को ए, किसी समाज के सेक्शन को ज़्यादा सीटें मिल जाती हैं, किसी को कभी कम हो जाती हैं, तो ये थोड़ी बहुत मरमरिंग चलती रहती है। लेकिन मैं यह नहीं मानता कि वह पर्टिकुलर सेक्शन के सारे के सारे लोग ऐसा सोचते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं, दो चार दस लोग जो इन सब सारी चीज़ों को हवा देने का काम करते हैं, लेकिन उसका पूरे समाज के ऊपर इम्पैक्ट होता हो, मैं ऐसा नहीं मानता हूं।
राजनाथ जी,
क्योंकि देखिए, अब इस समय देश हमारा लंबे समय से अपने मतों का प्रयोग करते करते राजनीतिक दृष्टि से अब काफी जागरूक हो चुका है और लोग भी राजनीतिक दृष्टि से अब काफी परिपक्व हो चुके हैं। तो ऐसा नहीं है कि किसी के कहने से ही वो मतदान करेंगे। किसी को टिकट नहीं मिलता इस कारण भी उसको नाराजगी रहती है। किसी को किसी राजनीतिक पार्टी में जैसी उसकी अपेक्षा रहती है उस अपेक्षा के अनुरूप कोई दायित्व तो नहीं मिलता, इस कारण भी लोगों को नाराजगी रहती है। कई कारण हो सकते हैं। अब वो पूरे समाज के बिल्कुल आलम्बरदार बनकर खड़े हो जाते हैं कि मुझे मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ इसलिए मेरा समाज इस पार्टी को समर्थन नहीं देगा। यह कोई तरीका ठीक नहीं है। हम राजनीति देश के लिए करते हैं। हर राजनीति करने वाले को इस सच्चाई को समझना चाहिए और यह भाव उसके मन के अंदर होना चाहिए। हम राजनीति केवल सरकार बनाने के लिए नहीं कर, करते हैं। हम राजनीति स्वयं को सांसद और विधायक बनाने के लिए नहीं करते हैं। हम राजनीति करते हैं नेशन बिल्डिंग के लिए, देश बनाने के लिए हम राजनीति करते हैं।
राजनाथ जी, इस चुनाव के कुछ अहम मुद्दों पर आते हैं। सबसे बड़ी बहस इस वक्त चल रही है कि संविधान कौन बदलना चाहता है। कांग्रेस ने ऐसा उड़ा दिया कि इनको 370 सीटें भाजपा को, 400 एनडीए को इसलिए चाहिए कि अगर ये आ गए तो ये आरक्षण हटा देंगे। और कुछ आपके नेताओं ने भी आग में घी का काम किया, ज्योति मिर्धा हो, अनंत हेगड़े हो, लल्लू सिंह हो, वो जो राम गोविल हैं, इन्होंने कुछ कुछ बयान देके ऐसी एक धारणा बना दी कि बीजेपी कुछ कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करने वाली है। बीजेपी कह रही है कि कांग्रेस कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करने वाली है और वोटर समझ रहा है कि भाई क्या हो रहा है, संविधान हमारा खतरे में है कि नहीं।
देखिए, कांग्रेस का जहाँ तक प्रश्न है, कांग्रेस पार्टी भारत की राजनीति पे अपनी विश्वसनीयता, अपनी साख, अपनी क्रेडिबिलिटी ये पूरी तरह से खो चुकी है। तो अनावश्यक प्रोपेगेंडा के माध्यम से लोगों के अंदर कंफ्यूजन पैदा करके उनका समर्थन हासिल करने की वो को, कोशिश कर रही है। इसके अतिरिक्त कुछ नहीं।
क्योंकि बीजेपी ने पिछले 10 सालों में सारी हिंदू जातियों को जोड़ने की कोशिश की है ताकि एक हिंदुत्व वोट बने, हिंदू वोट बने। कांग्रेस को लग रहा है कि इसका तोड़ यही है कि लोग अगर जातियों के आधार पर बढ़ जाए तो जो हिंदू वोट एक अगर हो जाता है तब तो ऑपोजिशन का चांस ही नहीं। तो चाहते हैं कि जातियों में वोट बढ़ जाए तब उनको लगता है कि चांस है, इसलिए वो चाहते हैं कि चुनाव मंडल वर्सेस कमंडल बन जाए।
देखिए, कास्ट, मैं ऐसा नहीं मानता, हमारी पार्टी की आइडियोलॉजी यह नहीं कहती है। कास्ट, क्रीड और रिलीजन के आधार पर हम राजनीति नहीं करते हैं। हम राजनीति करते हैं तो जस्टिस और ह्यूमैनिटी, न्याय और मानवता हमारी राजनीति का आधार है। इंसाफ और मानवता हमारी राजनीति का आधार है। यह मैं समझता हूँ गलतफहमी नहीं पैदा की जानी चाहिए। मैं तो यह मानता हूँ कि भारत का रहने वाला हर व्यक्ति, चाहे हिंदू हो, मुसलमान हो, ईसाई हो, पारसी हो, जो भी भारत का नागरिक है, हम सभी भाई भाई हैं। भारत एक ऐसा देश है जिसने केवल अपनी सीमा में रहने वाले लोगों को ही अपने परिवार का सदस्य नहीं माना है।
बल्कि पूरे विश्व की धरा पर रहने वाले लोगों को अपने परिवार का सदस्य मानते हुए वसुधैव कुटुंबकम का संदेश सारे विश्व को यदि किसी देश की धरती से गया है तो भारत के देश, देश की धरती से गया है। हम समाज को टुकड़ों में बांटकर हम सरकार नहीं बनाना चाहेंगे।
राहुल गांधी कह राहुल गांधी कहते हैं कि कास्ट सर्वे होना चाहिए।
और हमारी हमारी पार्टी की हो और हमारे नेता हमारे नेता की हो, किसी की ऐसी सोच नहीं है।
राहुल गांधी कहते हैं कि कास्ट सर्वे होना चाहिए,
हाँ, लेकिन मैं इसके साथ में दू, दूसरी बात भी मैं कहना चाहूंगा, लेकिन बराबर अपोजिशन एक विभाजनकारी राज जिसे डिविसिव पॉलिटिक्स करते हैं कहते हैं, वो बराबर कर रहा है, तो उसका जवाब देना पड़ता है हम लोग को, उसकी काट हमको देनी पड़ती है कि जनता को गुमराह मत करो, सच्चाई यह है। अब कुछ सच्चाई यदि हम बोलते हैं तो उसका फिर रॉन्ग इंटरप्रिटेशन कोई अपने हिसाब से कर ले, तो उसके बारे में हम मैं कुछ नहीं कहना चाहूंगा, लेकिन जनता बहुत ही जागरूक हो चुकी है, समझती है सच्चाई क्या है।
पर बीजेपी के बड़े नेता कहते हैं कि कांग्रेस मंगलसूत्र ले लेगी या वेल्थ लेके दे देगी। कांग्रेस वाले बोल रहे भाई हमारे मैनिफेस्टो में कहाँ लिखा है।
नहीं, मैं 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 कहता हूं कि क्या जरूरत थी सैम पित्रोदा को यह कहने की, अथवा कांग्रेस के मैनिफेस्टो में इस चीज को डालने की कि जो संपत्ति का जो है सर्वे कराया जाएगा। इस चुनाव के समय बोलने की क्या जरूरत थी? इसका मतलब कहीं ना कहीं उनकी मंशा है।
उनको लग रहा है इनइक्वालिटी बढ़ रही है कि अमीर अमीर हो रहे हैं, गरीब गरीब।
नहीं नहीं, चुनाव के चुनाव के समय ही उनको इनइक्वलिटी दिखाई दी। भारत की संसद में कभी भी उनके किसी नेता ने खड़े होकर इस इनइक्वलिटी, समाज में जो असमानता है, इसके बारे में कभी चर्चा नहीं की। चुनाव के समय क्यों कह रहे हैं? इलेक्शन मैनिफेस्टो में सर्वे की चर्चा क्यों कर रहे हैं?
वो एक अंतर,
और, और दूसरी चीज, बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट जो कुछ भी कहा है उन्होंने, उनकी इस अप्रोच को कंडेम किया है,
जैसे वो टॉमस पिकेटी हैं इंटरनेशनल इकोनॉमिस्ट, वो कहते हैं कि भारत में असमानता अभी ब्रिटिश राज से ज़्यादा है कि एक परसेंट जो सबसे अमीर है उनके पास चालीस परसेंट से ज़्यादा है।
अर्थशास्त्रियों ने कंडेम किया है।
इतनी असमानता तो अंग्रेजों के ज़माने में भी नहीं थी। ऐसी टॉमस पिकेटी की रिपोर्ट है।
अरे आप या आप ये बताइए, क्या किसी की संपत्ति लेकर आप दूसरों में वितरित कर देंगे? भारत में संभव है? दुनिया के किस देश में संभव है, मैं आपसे जानना चाहता हूं। एक देश का नाम बतलाइए।
नहीं होना चाहिए वेल्थ रीडिस्ट्रीब्यूशन का तो कोई लॉजिक नहीं। वो जो क्यूबा टाइप के देशों में ट्राई किया, ये मार्क्सिस्ट सोच है, बहुत खतरनाक इसे।
को, को, कोई कोई नहीं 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 नहीं, मैं कहता हूं क्यों किसी के अंदर जो कोई एक इनिशिएटिव होगा, क्यों कुछ करने का एक भाव होगा, क्यों कहीं पर कोई इन्वेस्ट करना चाहेगा?
हम्म।
भारत तो बिल्कुल कंगाली की स्थिति में पहुंच जाएगा। कहां ले जाना चाहते हैं लोग देश को?
वो एग्जाम्पल देते हैं इनहेरिटेंस टैक्स का, तो उन्नीस सौ छियानवे और निन्यानवे का जो बीजेपी का मैनिफेस्टो था उसमें भी
किसी की दुनिया इस इस समय दुनिया के किसी देश का उदाहरण क्यों नहीं देते हैं?
भाई लोगों के अंदर कैसे यह एक भाव पैदा होगा कि हमको इन्वेस्ट करना चाहिए इसमें, हमको ज़्यादा संपत्ति अर्जित करनी चाहिए। ठीक है, जो संपत्ति होगी वो देश के काम आएगी। गरीबी को दूर करने के लिए वास्तव में जिस तरीके से पहल की जानी चाहिए, हमारी सरकार ने बहुत ही प्रभावी तरीके से पहल की है। और आपने देखा कि आज़ाद भारत के इतिहास में कभी नहीं हुआ है। 25 करोड़ से अधिक लोगों को गरीबी के संकट से बाहर करने में हम लोगों ने कामयाबी हासिल की है। और मैं नहीं कह रहा हूं, मैं नहीं कह रहा हूं, नीति आयोग ने कहा है। और इतना ही नहीं, दुनिया के दूसरे देशों की फाइनेंशियल फर्म्स ने भी कहा है, इकोनॉमिस्ट ने भी इस सच्चाई को स्वीकार किया है और इसकी तारीफ की है। गरीबी दूर करने का भी तरीका होता है। जनता की आंखों में बराबर धूल लोग झोंकते रहे। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि हम गरीबी दूर करना चाहते हैं, इसलिए मेरी सरकार बनाओ। इंदिरा जी ने कहा हम गरीबी दूर करना चाहती हूँ, इसलिए हमारी सरकार बनाओ। राजीव गांधी जी ने भी कहा, मनमोहन सिंह जी ने भी कहा, नहीं गरीबी दूर हुई। लेकिन आठ वर्षों के अंदर 25 करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से बाहर करने में हम लोगों ने कामयाबी हासिल की है।
विपक्ष का ये आरोप है कि बीजेपी अपने ही प्रोपेगेंडा या अपनी ही कामयाबी में कन्विंस हो रही है, जिस तरीके से 2004 से पहले प्रमोद महाजन इंडिया शाइनिंग का कैंप उनको लगा कि बीजेपी तो शाइन कर रही है, इसलिए उनको लग रहा है कि इंडिया शाइन कर रहा है। आप तो उस दौर में बहुत सक्रिय थे, क्या कोई तुलना आपको नजर आती है इंडिया शाइनिंग मोमेंट से और आज में?
मैं बहुत सक्रिय नहीं, लेकिन मैं कह सकता हूं कि भाई इंडिया शाइनिंग की बात उन्होंने कही थी, लेकिन उस समय इस समय में अंतर है।
क्या अंतर पाते हैं आप?
हमारे देश की इकॉनमी में भी बहुत बड़ा अंतर आया है। इकॉनमी की साइज ही देखें इस समय, जो अनएक्सपेक्टेड है, कभी लोग कल्पना नहीं करता था कोई। भारत इकॉनमी की साइज के मामले में जहां दुनिया के देशों में 2014 में 11वें स्थान पर था, वो जंप लेकर आज दुनिया के देशों में 11वें स्थान पर पहुंच गया है, पांचवें स्थान पर पहुंच गया है। और सारी दुनिया के इकोनॉमिस्ट इस सच्चाई को स्वीकार करते हैं और कहते हैं कि 2027 आते आते भारत दुनिया की टॉप थ्री इकोनॉमीज में आकर खड़ा हो जाएगा।
तो चिदम्बरम कहते हैं कि किसी की भी सरकार हो, थर्ड तो बनना तय ही है, इंडिया वैसे ग्रो कर रहा है।
तो इनके समय क्यों नहीं हुआ, सवाल तो यह है, इन्होंने क्यों नहीं कर लिया?
सही बात। सर, राहुल गांधी कहते हैं कि एक जातीय सर्वे करने की जरूरत है, कि एक एक्सरे होना चाहिए समाज का कि कास्ट क्या है, उसके बाद वो किसी क्रांति की बात करते हैं कि रेवोल्यूशन होगा। उनके लिए कास्ट सर्वे बहुत अहम है। क्या आपको लगता है कि ये उलझा सकता है आपको थोड़ा सा चुनाव में?
यानी इसके पीछे उद्देश्य उनका क्या है, पहले तो यह स्पष्ट होना चाहिए ना।
जातिगत हम जनगणना कराना चाहते हैं, इसके पीछे उद्देश्य क्या है, उनकी मंशा क्या है, इसको तो स्पष्ट नहीं किया उन्होंने।
कि वो पता तो चले कि किस स्कीम में कितना मिलता है, वो सब कुछ जाति के आधार पर तय होता है, लेकिन पता ही नहीं कि किसकी कितनी जाति, मतलब ये उनकी सोच है एक तरीके।
नहीं, मुझे लगता है कि शायद आरक्षण की व्यवस्था को समाप्त करना चाहते हैं।
कांग्रेस खत्म करना चाहते हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल, ये हो सकता नहीं नहीं, इस, इस, इस प्रकार की हरकतें ये लोग करते रहते हैं, बोलते कुछ हैं करते कुछ हैं, इनकी नीयत पर भरोसा नहीं किया जा सकता है।
आपको क्यों लगता है ये? आपको लग रहा है कांग्रेस ही आरक्षण खत्म करना चाहती है?
लेकिन लेकिन मैं दो टूक शब्दों में स्पष्ट कर देना चाहता हूं कि आरक्षण की व्यवस्था भारतीय जनता पार्टी जो चल रही है, जब तक अपने लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर लेगी तब तक हमारी आरक्षण की व्यवस्था भारत में बनी रहेगी।
क्या है वो लक्ष्य जिसको प्राप्त करने के बाद आरक्षण खत्म हो सकता है?
नहीं नहीं, भारत एकदम बिल्कुल विश्व का सबसे धनवान देश बन जाए, सभी संपन्न हो, किसी प्रकार की आर्थिक तंगी न हो,
जब विकसित बन जाए भारत तब आरक्षण हट सकता है, जब विकसित बन जाए भारत तब,
क्या है विकसित बन जाए तो उसके बाद मैं समझता हूं कि जब देश को महसूस होने लगेगा कि नहीं अब आरक्षण वगैरह की कोई जरूरत नहीं, तब देश अपना फैसला करेगा। लेकिन आज के बारे में मैं कहना चाहूंगा कि आरक्षण की व्यवस्था हमारे देश में चलेगी, हम उसको समाप्त नहीं करना चाहते। आज वह स्थिति नहीं है कि हम समाप्त करें।
क्योंकि एक ऐसा मुद्दा है,
आज कुछ लोगों को विशेष अवसर देने की आवश्यकता है, यह मैं महसूस करता हूं।
क्योंकि एक ऐसा मुद्दा है जिसको लेकर जो ओबीसी दलित समाज है वो बड़ा ही पैनिक करने लग जाता है। उनको कि नहीं अगर हट जाए तो उनको ही चिंता हो जाए।
कोई पैनिक नहीं करता है। जो कमजोर लोग होते हैं, जिनका राजनीति में जनाधार खिसकने लगता है, ऐसे ही लोग पैनिक क्रिएट करते हैं, लोगों को डराने की कोशिश करते हैं।
हम्म।
मैंने कहा ना कि आरक्षण की व्यवस्था नहीं समाप्त होगी, है, चलती रहेगी।
जिस तरह से राहुल गांधी अभी अपनी राजनीति कर रहे हैं उसको आप कैसे देखते हो? जगह जगह रुकते हैं, पूछते हैं अपनी जात बताओ, आपकी क्या जात है, आपकी क्या जात है, फिर किसी अग्रवाल से पूछते हैं कि क्या आपको जीएसटी समझ में आता है? ये तो मैंने कभी देखा नहीं ऐसा कोई।
देखिए, मुझे लग, मुझे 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 लगता है कि कहीं पर कांग्रेस की सोच में जो क्लैरिटी होनी चाहिए, स्पष्टता होनी चाहिए, वो नहीं है। मुझे लगता है कहीं ना कहीं वो लोग कंफ्यूज्ड हैं, हताश हैं, निराश हैं, मेरा ये मानना है।
इसमें जानना चाहता हूं रक्षा क्षेत्र पे अगर
हमको ये बतलाएं वो लोग जाति जाति की जनगणना करा के करना क्या चाहते हैं वो लोग।
कि जो गवर्नमेंट स्कीम है सही को मिलनी चाहिए ना, कि मतलब अभी पता ही नहीं हम इतना पुराने कास्ट सर्वे पे दे रहे हैं सब स्कीम।
मैं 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 कह रहा हूं कि इस समय हमारी सोशल वेलफेयर की जितनी भी स्कीम्स हैं, बिना भेदभाव के सभी के पास पहुंच रही है कि नहीं पहुंच रही है, मैं इसका केवल जवाब चाहता हूं। कोई यह बतला दे, चाहे किसी भी जाति का हो, किसी भी पंथ का हो, किसी भी मजहब का हो, यह बतला दे कि हमारे साथ किसी प्रकार का कोई भेदभाव हुआ है, कोई डिस्क्रिमिनेशन हुआ है, कोई बतला दे। क्या इस तरीके से काम नहीं किया जा सकता? क्यों जनता को कंफ्यूज करना चाहते हैं? क्यों जनता को बार बार इन लोगों ने बराबर जनता को धोखे में रहकर, जनता को गुमराह करके उनका समर्थन हासिल करने की कोशिश की है? जनता की आंखों में धूल झोंक कर इन्होंने समर्थन हासिल किया है समय समय पर।
लेकिन जनता की आँखों में धूल झोंक कर समर्थन हासिल करने की कोशिश नहीं होनी चाहिए स्वस्थ लोकतांत्रिक व्यवस्था में, बल्कि जनता की आँखों में आँख डालकर बातचीत करने की कुवत होनी चाहिए।
सर, बीजेपी कहती है कि अगर हमारी तीसरी दफा सरकार बने तो पहले सौ दिन में बड़े फैसले होंगे। जो आपका कार्य क्षेत्र हो, वैसे भी ओवरऑल गवर्नमेंट के संदर्भ में आपके हिसाब से क्या बड़े फैसले करने की आपकी तैयारी है और आप क्या चाहते हैं? आप Raksha Mantri हैं,
बस गवर्नमेंट गवर्नमेंट बनने जा रही है, आप देखेंगे तुरंत उसके बाद आपको विद इन फिफ्टीन डेज बहुत सारी जानकारी आपके पास आ जाएगी।
क्या करेंगे सर आप विद इन फिफ्टीन डेज?
नहीं नहीं, ये ये हम डिस्क्लोज अभी क्यों करें? यह है कि सभी मिनिस्ट्रीज ने सब अपना प्लान चेकआउट कर लिया है कि अगले सौ दिन का गवर्नमेंट बनने के बाद अगले सौ दिन का हमारा क्या कार्यक्रम होगा।
तो रक्षा क्षेत्र का आपका विजन क्या है अगली सरकार रक्षा में?
नहीं नहीं, विजन हमारा बिल्कुल साफ है। बिल्कुल रक्षा क्षेत्र में भारत को पूरी तरह से आत्मनिर्भर बनाना, भारत को एक सशक्त भारत बनाना, ताकतवर भारत बनाना, लेकिन किसी के ऊपर आक्रमण करने के लिए नहीं, अपनी सुरक्षा के लिए।
सर, आपने देखा होगा कि कांग्रेस के नेता जैसे चिदम्बरम हो या मनीष तिवारी हो, आप पे बड़ा अटैक कर रहे हैं चाइना के मुद्दे पे। वो कहते हैं कि राजनाथ जी बताते ही नहीं कि एग्जैक्टली पीएलए और इंडियन Army की सिचुएशन क्या है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे।
मैं तो कह रहा हूँ ना, इस समय चाइना के साथ बातचीत चल रही है कुछ मुद्दों पर, बराबरी के स्तर पर बातचीत हो रही है, परिणामों की प्रतीक्षा करनी चाहिए। और मैं कह सकता हूँ इस समय जो बातचीत चल रही है और कमांडर्स लेवल पर जो मुझे जानकारी प्राप्त हो रही है, जो हमारी ब्रीफिंग होती है, अच्छे माहौल में बातचीत हो रही है, तनावपूर्ण माहौल में बातचीत नहीं हो रही है, बातचीत हो रही है ठीक तरीके से।
सर, पर
समाधान निकलने की संभावना भी है।
पर डेपसांग और डेमचौक में तो गतिरोध बना हुआ है, पीएलए आई हुई है, वो चेंज हो नहीं रही है।
जब जब गत भाई गतिरो, गत, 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 गतिरोध बना हुआ है तो कुछ उसके अन्य भी कारण है। अब मैं उसका खुलासा नहीं कर सकता हूँ यहाँ, जब बातचीत का दौर चल रहा है तो। लेकिन मैं देशवासियों को आश्वस्त करना चाहता हूँ कि देशवासी पूरी तरह से आश्वस्त रहे कि मोदी जी के नेतृत्व में यह देश पूरी तरह से सुरक्षित है
पर ये जो सीधा सवाल है कि जो
और देश की आन बान शान पर कोई दुनिया की ताकत जो है चोट नहीं पहुँचा सकती है।
पर ये जो सर सीधा सवाल है कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे जो यथास्थिति आज की तारीख में है कि आप Raksha Mantri के तौर पे और बीजेपी की सरकार पूरी जो सच्चाई है वो देश के सामने नहीं रखते, कि मतलब स्थिति जितनी खराब है आप उसको थोड़ा बेहतर करके पेश करते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल खराब नहीं है। कौन कहता है खराब है? मैं पहले की सारी चर्चा करूँगा आपके सामने, क्या क्या हुआ है आप नहीं जानते हैं। आप बतलाइए अपने चैनल के माध्यम से एक बार देशवासियों को क्या हुआ है, मैं उसकी भी चर्चा नहीं करता हूँ।
इस बार तो कुछ नहीं हुआ। ठीक है, संघर्ष होता है तो कहीं पर पड़ोसी देश आगे जाता है, कहीं पर हम आगे हो जाते हैं। ऐसी स्थितियाँ पैदा होती रहती हैं, उसी के लिए बातचीत होती है। और उसी प्रकार की कुछ स्थितियाँ इस बार भी हैं। लेकिन जब बातचीत का दौर चल रहा है तो उस समय मैं कुछ नहीं कहना चाहता हूँ।
सर, आपने देखा होगा कि हाल में सैटेलाइट इमेजेस आई यूरोपियन सैटेलाइट एजेंसी की, जो कि दिखाते हैं कि सियाचिन ग्लेशियर के उस पार करीब 19 किलोमीटर दूर चीन ने नया इंफ्रास्ट्रक्चर और नई सड़क बनाई।
ओफो, आप एक जगह क्यों देखते हैं साहब? कहीं वो आगे हो सकते हैं, कहीं हम आगे हो सकते हैं। मैं इसलिए आपको बार बार कह, इतनी बात तो आप पक्की मानते हैं कि Rajnath Singh कम से कम गुमराह नहीं करेंगे, झूठ नहीं बोलेंगे। इतने लंबे समय से मैं राजनीति में काम कर रहा हूँ, इतना आपको यकीन है कि नहीं है?
बेशक।
तो मैं देशवासियों को गुमराह नहीं कर सकता हूँ। लेन देन होगा बातचीत में। ऐसा नहीं है कि हमारी जमीन कब्जे में चली गई है चीन के और उसके बाद हम लोग बिल्कुल दुम दबा, द, दबाए बैठे हुए हैं। भारत आज दुम दबाकर बैठने की स्थिति में नहीं है। क्या कर रहे हैं लोग? इसके पहले भी चीन के साथ लड़ाई हुई है, क्या हुआ है सारा देश जानता है। मैं कभी अपने मुँह से चर्चा नहीं करता उसकी। हो क्या गया है इन लोगों को?
सर, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर को वापस लेने की,
लेकिन वैसी स्थिति कभी अब भारत में नहीं आने वाली है।
सर, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर को वापस लेने की बात बीजेपी के कुछ वरिष्ठ नेताओं ने की है। आप देश के Raksha Mantri, अगर होगा तो आप ही को एक करके दिखाना होगा। आपके लिए कितना अहम है कि पीओके वापस भारत का हिस्सा बने?
नहीं नहीं, किसी ने नहीं कहा है। पाक अधिकृत कश्मीर हमारा था, है और रहेगा।
अभी तो पाकिस्तानी बैठे हैं ना वहाँ,
अरे था, है और रहेगा भाई।
तो वापस लीजिए ना, फिर वापस लीजिए।
है? अरे खुद ही आएँगे लोग, खुद ही आएँगे लोग। आपने नहीं देखा पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में मांग हो रही है कि हमको भारत में मर्ज किया जाना चाहिए। और यह बात तो दो साल पहले Army डे के अवसर पर Army ऑफिशियल्स को एड्रेस करते हुए मैंने श्रीनगर में ही दो साल पहले ही कहा था।
आपको लगता है हमारे जीते जी वो वक्त आएगा जब भारत का ही एक अभिन्न हिस्सा बनेगा
इस संभावना को भी नकारा नहीं जा सकता
कि होगा ऐसा?
मैंने कहा नहीं, इस संभावना को नकारा नहीं जा सकता। This possibility can't be ruled out.
कुछ करना पड़ेगा सर आपको लाने को। जैसे जैसे क्या है ना कि आर्टिकल 370 हो गया, राम मंदिर बन गया, अब आपके भी जो समर्थक है वो भी सोच रहे हैं कि कुछ बड़ा ही करना पड़ेगा ना, फिर ही तो करंट आएगा, स्पार्क आएगा। ये एक तरीका है।
बस देश को हमारी सरकार के ऊपर, हमारे प्रधानमंत्री के ऊपर पूरा भरोसा है, यकीन है।
सर, आपको लगता है कि जो बीजेपी पार्टी विद डिफरेंस थी, उसके जो तीन आइडियोलॉजिकल बिंदु थे उनमें से दो पूरे हो गए। यूनिफॉर्म सिविल कोड की दिशा में कुछ राज्य बढ़ चुके हैं, केंद्र में बढ़ने की बात आपके संकल्प पत्र में लिखी है। अगर ये सारा आपका आइडियोलॉजिकल एजेंडा फुलफिल हो जाता है तो क्या वाकई में बीजेपी पार्टी विद डिफरेंस रहती है या बाकी पार्टियों जैसी हो जाती है? क्योंकि आइडियोलॉजिकली उतना फर्क फिर कहाँ है, मैं पूछ रहा हूं।
हमारे जो आइडियोलॉजिकल इश्यूज थे उन पर भी हम काम कर ही रहे हैं, जो कुछ बचे होंगे एक दो उन पर भी काम होगा ही होगा। अंतर की क्या बात है?
अंतर ये जैसे कई सारे जो विपक्ष के
बराबर यह अंतर बना रहेगा कि भारतीय जनता पार्टी अन्य राजनीतिक पार्टियों की अपेक्षा ज्यादा विश्वसनीय राजनीतिक पार्टी है।
सर, मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि कई सारे जो विपक्ष के नेता हैं जिन पे कोई आरोप लगता है, जो ईडी सीबीआई का केस होता है, वो आप लेते रहते हैं।
और और और
ऑपोजिशन कहती है कि एक वॉशिंग मशीन है बीजेपी की, कि धुल जाते हैं। अच्छा, जब ये विपक्ष में होते हैं तो उनको समन आता है।
आप नाम आप नाम बतलाइए जिनको लिया हो और धुल गया हो।
सर, जैसे अजीत पवार हैं, उनके बारे में कहा गया कि सत्तर हजार करोड़ रुपए का स्कैम।
अरे भाई तो ये बतलाइए, जब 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 अजीत पवार के ऊपर आरोप लगा था, जब एनसीपी में थे, तो सारी एनसीपी के नेता ही तो ये कह रहे थे कि अजीत अजीत पवार जी बिल्कुल दूध के धुले हैं, उनके ऊपर बिल्कुल सारे गलत आरोप हैं। तो आज यदि पूरी जांच के बाद ये निकल कर आया कि नहीं उनके ऊपर आरोप सही नहीं है, तो इस पर उनको क्यों आपत्ति होनी चाहिए? जो वह लोग कह रहे थे वही तो हमारी जांच एजेंसी भी कह रही है।
तो इतना सिंपल नहीं है। अगर वो विपक्ष में रहते तब तो सत्तर हजार करोड़ रुपए का एक स्कैम किया, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। अब वो आ गए तो वो आरोप धुल जाए।
मान लिया, अच्छा मान लिया मान लिया हम लोगों ने सब सरासर गलत किया।
जी
सरकार का तो कोई लेना देना नहीं है इन एजेंसियों से कि एजेंसी को इंस्ट्रक्ट करते हो कि आप जाइए फला फला जगह छापे डालिए, फला के ऊपर उनको गिरफ्तार करिए, उनकी संपत्ति जब्त कीजिए, ऐसा कोई इंस्ट्रक्शन देती नहीं। एजेंसियां अपना काम करती हैं। और देखा जाए तो इन एजेंसियों ने इसके पहले भी करप्शन के मामले में शायद कुछ लाख रुपए अथवा कुछ कुछ करोड़ रुपए जब्त किए थे। इस समय तो शायद एक लाख करोड़ से ज्यादा की संपत्ति ईडी सीबीआई ने जब्त की है। कहां से यह संपत्ति आ गई?
नहीं, वो बहुत जरूरी भी है।
अच्छा, जरूरी भी है, लेकिन मैं हमारा मैं, मेरा ये कहना है कि यदि ईडी सीबीआई को गलत काम करती है, गलत तरीके से किसी को बिहाइंड बार करती है, तो लोग, अदालत है, लोअर कोर्ट है, हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, वहां से उनको रिलीफ मिलनी चाहिए। क्यों नहीं रिलीफ मिल पा रही है? क्या अदालत भी पूरी कोर्ट ही सरकार के दबाव में है? क्या कहना चाहते हैं?
सो अलग सवाल है। एक तो ये कि जो भ्रष्ट है उसके खिलाफ कार्रवाई हो बेशक, दूसरा ये जो भ्रष्ट हो जब आपसे जुड़ जाए फिर एजेंसी का जोशी खत्म हो जाए इन्वेस्टिगेट करने में, वो भी नहीं होना चाहिए।
होनी चाहिए। ना जो जो
पहले समन भेज रहे हैं, अरेस्ट कर रहे हैं आप। सर, ऐसा कौन एक नेता बता दीजिए बीजेपी का
दूसरी चीज, दू, दू, दूसरी दू, दू, दूसरी चीज मैंने मान लिया क्लीन चिट दे दी ईडी सीबीआई ने उनको, या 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 या, या कुछ किया है, जो जो कुछ भी, तो मैं कहता हूं कि कोर्ट जा सकती है, या पोजीशन जा सकता है?
जी या क्लीन चिट नहीं दी, कुछ किया ही नहीं, कि ठंडे पड़ गए, कुछ किया ही नहीं।
क्यों नहीं जाते कोर्ट?
तो तो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी को अपना काम करना है ना।
अरे भाई जाकर वो कहें कि गलत किया है।
पर इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी इन्वेस्टिगेट करेगी ना, कोर्ट थोड़ी इन्वेस्टिगेट करेगी।
अरे कोर्ट नहीं करेगी, लेकिन कोर्ट कह सकती है ना कि आपने ऐसा कहा था, अब ऐसा क्यों कर दिया? तो उसकी जो प्रॉपर रीजनिंग, उसका जो समुचित कारण होगा वो एजेंसी कोर्ट को बतलाएंगी। भाई अदालत तो बैठी हुई है, सुप्रीम कोर्ट से लेकर नीचे तक। हम गलत हैं, हम इंसाफ नहीं कर सकते, तो वहां से तो आपको इंसाफ मिलेगा।
आपको लगता है एजेंसियां फेयरली कर रही हैं सारा काम? आपको लगता है जो इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज हैं अपना काम फेयरली कर रही हैं, निष्पक्ष तरीके से?
भाई हम, हम, हम जितना जानते हैं, मेरी जानकारी में यही है कि फेयरली कर रही।
राजनाथ जी, आपका इतना लंबा राजनीतिक करियर रहा है, आप कृषि मंत्री रह चुके हैं, आप Raksha Mantri रह चुके हैं, होम Minister रह चुके हैं, हर तरह की चीज आपने की है।
सर, सरफेस ट्रांसपोर्ट Minister रह चुके हैं,
जब आप नामांकन भरते हैं, हाँ हाँ,
मैं, मैं इसके अतिरिक्त भी रह चुका हूँ, मैं बीजेपी यूथ, यूथ विंग का जिलाध्यक्ष भी रह चुका हूँ।
बीजेपी के अध्यक्ष रह चुके हैं,
नहीं नहीं, बीजेपी यूथ विंग का जिलाध्यक्ष रह चुका हूँ, बीजेपी का जिलाध्यक्ष रह चुका हूँ, बीजेपी यूथ विंग का मैं प्रदेश अध्यक्ष रह चुका हूँ, बीजेपी मेन पार्टी का भी प्रदेश अध्यक्ष रह चुका हूँ, बीजेपी यूथ विंग का भी ऑल इंडिया जनरल सेक्रेटरी रहा हूँ, बीजेपी पार्टी का भी ऑल इंडिया जनरल सेक्रेटरी रहा हूँ, बीजेपी यूथ विंग का भी प्रेसिडेंट रहा हूँ, बीजेपी मेन पार्टी का भी दो बार प्रेसिडेंट रहा हूँ, यूपी में भी Minister रहा हूँ, चीफ Minister रहा हूँ और चार बार सेंट्रल गवर्नमेंट में कैबिनेट Minister भी रहा हूँ।
तो लगभग भारत की राजनीति में जितने भी पद हैं, पार्टी के हों या फिर सरकार के, उन पे आप आसीन रहे हैं। जब आप अपनी गाड़ी, अपनी गाड़ी के ड्राइवर सीट पे बैठते हैं, आपकी जो पॉलिटिकल गाड़ी है, आपको आगे क्या नजर आता है, आगे क्या देखते हैं, what after this, अपने बारे में?
किसके, किसके बारे में, किसके बारे में? नहीं, नहीं, अपने बारे में तो कोई सवाल ही नहीं, सोचने का कोई कारण ही नहीं है, कभी सोचा ही नहीं। जिस समय बचपन में हम लोग राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के स्वयंसेवक बने थे, कभी सोचा नहीं था कि हम किसी पार्टी में जाएंगे। और वही उस समय भारतीय जनसंघ थी, भारतीय जनसंघ, अ, भारतीय जनता पार्टी में कन्वर्ट होगी और फिर, अ, इस देश का, अ, की सत्ता, अ, सरकार बनाएगी वह पार्टी। इसकी तो कभी कल्पना भी नहीं की थी हम लोगों ने।
तो पर लाजमी ही है, हर आदमी आगे की सोचता है कि इसके बाद क्या। क्या आप सोचते हैं कि राष्ट्रपति बन जाएं या उपराष्ट्रपति बन जाएं, वो नेक्स्ट लॉजिकल स्टेप रहेगा राजनाथ जी के लिए?
नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं, नो नो No no.
Why no?
देखिए, जीवन के बारे में हमारे एकदम बिल्कुल पूरी तरह से मुझे अस्पष्टता है। जो होना होगा होगा। हमारा काम यह है कि अपनी जो भी दायित्व है, जो भी जिम्मेदारी है, उसमें सही तरीके से पूरी ईमानदारी के साथ अपनी भूमिका का निर्वाह किया जाए।
पर कहीं तो लगता होगा अगर राष्ट्रपति उप,
बिल्कुल नहीं, हमारे साथ रहने वालों से पूछ लीजिए, मैं जानता हूं कि जो मैं कह रहा हूं देश को यकीन नहीं होगा। हमारे साथ जो बहुत हमारे अभिन्न लोगों को भी जानते हैं, जो हमारे साथ तीस चालीस वर्षों से, आप उनसे भी अकेले बात करके पूछ लीजिएगा कि Rajnath Singh ने कभी कहा हो कि हमको यह पद मिल जाए। और मैं यह भी मैं बतलाना चाहता हूं, डंके की चोट पर भारत की राजनीति में कोई यह नहीं कह सकता कि मैंने विधानसभा का भी टिकट मांगा हो।
मैं जानता हूं बहुत सारे लोगों को यकीन नहीं होगा, आज तक नहीं मांगा है। मैं आपके चैनल के माध्यम से मैं कहना चाहता हूं, और न टिकट मांगने कभी मैं गया हूं, और न कोई पद मैंने कभी मांगा है, न किसी के लिए पैरवी की है। देश के बड़े नेता जो सुन रहे होंगे, जो इस समय होंगे, वो तो जानते होंगे। राज्यसभा राज्यसभा में भी रहा, विधान परिषद में भी रहा, विधानसभा में भी रहा, लोकसभा में भी हूं तीन बार से। कोई बताए तो
कि किस्मत में लिखा है तो वरना मांगेंगे नहीं, लॉबी नहीं करेंगे, पूछना।
कोई सवाल ही नहीं है। यदि आदमी विवेकशील प्राणी है तो जो दायित्व अपने कंधों के ऊपर आता है उसका जो है बिल्कुल ईमानदारी के साथ निर्वाह करे। जो होना होगा होगा। पद के कारण ही व्यक्ति का कद नहीं बड़ा होता है। व्यक्ति का कद यदि बड़ा होता है तो उसकी कृतियों के कारण, उसके कामों के कारण उसका कद बड़ा होता है। दुनिया में बहुत लोग प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति बहुत रह लेते हैं, तो जब तक चेयर पर हैं तब तक हैं, खत खत्म। पोस्ट के कारण नहीं, अपनी डीड्स, अपनी कृतियों के कारण ही मनुष्य का कद बड़ा होता है।
सर, हाल ही में मैं उत्तराखंड में था और वहाँ पे ऐसे वोटरों से बातचीत हो रही थी, तो अग्निपथ स्कीम का, अग्निवीर स्कीम का जिक्र हुआ। आपने कुछ कहा कि अगर इसकी ज़रूरत हो फिर से देखने की, मॉडिफाई करने की, तो हम उसको सोचेंगे। आप एग्जैक्टली क्या जो अब तक की इम्प्लीमेंटेशन है,
कुछ नहीं है अभी फिलहाल, मुझे कोई ऐसा नहीं लगता है कि कहीं कुछ मॉडिफाई करने की जरूरत है। अभी अग्निपथ स्कीम चल रही है, चलने दीजिए। और बहुत बहुत
आपको लगता है कि कुछ भी बदलने की ज़रूरत नहीं है? आपको लगता है कि स्कीम में कुछ भी
नहीं नहीं, देखिए ऐसा है ना कि हमको Army में, अपनी सेना में एक यूथफुलनेस ला, लानी थी, माने युवा लोगों का मैक्सिमम इंडक्शन हो, देश की सीमाओं की रक्षा करनी है तो जो वास्तव में जिनके अंदर ऊर्जा हो, जिनके अंदर कुछ कर गुजरने की ललक हो, इस आयु के लोगों की भर्ती ज़्यादा होनी चाहिए।
बेशक,
इस सोच के आधार पर हम लोगों ने किया है और मैं समझता हूं कि अभी अभी तक मेरे पास कोई शिकायत कहीं से नहीं मिली है।
तो अभी अग्निवीर स्कीम को मॉडिफाई करने की या बदलने की कोई ज़रूरत?
नहीं, कोई सवाल ही नहीं, प्रश्न ही नहीं खड़ा होता, प्रश्न ही नहीं खड़ा होता।
सर आपके कई
भविष्य में कभी कुछ लगेगा हम लोगों को और भी कुछ बेहतर किया जा सकता है। यह तो रिफॉर्म तो कंटिन्यूअस प्रोसेस है, वो तो कभी भी किसी भी स्कीम के बारे में, मैं समझता पहले की Army थी, समय समय पर उसमें भी सुधार हुए, जहां जब आवश्यकता महसूस होती है। फिलहाल मैं समझता हूं कि ऐसी कोई आवश्यकता महसूस नहीं हो रही हुई है, क्योंकि मैं जो भी हमारे हैं ऐसे सेलेक्टेड अग्निवीर के जवान, चाहे Navy के हों, Airforce के हों, तो Army के, हमारी बराबर उनके साथ बातचीत होती है और बिल्कुल वो प्रसन्न है।
सर, आर्टिकल 370 के हटने के बाद कई दफ़ा आपके कश्मीर के दौरे हुए। कश्मीर की आज की स्थिति को पहले से आप तुलना करते हैं, आप क्या फ़र्क पाते हैं?
फिर मुझे लगता है जिस कश्मीर को हम अपना स्वर्ग मानते थे वह कश्मीर स्वर्ग बढ़ने की ओर बढ़ चला है।
ऐसे में चुनाव के बाद Army की वहाँ पे क्या भूमिका, क्या हिस्सेदारी होगी, क्या रोल होगा Army का? क्योंकि क्या आपको लगता है कि जैसे कुछ कुछ नॉर्थ ईस्ट में हमने देखा कि अफस्पा हटाया गया, क्या आपको लगता है कि वैसी स्थिति बन गई है कि कश्मीर के कुछ हिस्सों में भी अफस्पा हट सकता है?
अफस्पा हट सकता है, मैंने आ गई है स्थिति, लेकिन मैं समझता हूँ कि गृह मंत्रालय ही इसका सही मूल्यांकन करेगा और उस मूल्यांकन करने के बाद ही वह फैसला करेगा।
आपको लगता है बन गई है स्थिति कि अफस्पा हट सकता है, कुछ हिस्सों में हट सकता है
काफी हद तक बन गई है, काफी हद तक बन गई है, हो सकता है, लेकिन अभी यह फैसला गृह मंत्रालय को लेना है।
बेशक, पर आपके हिसाब से आपका जो इनपुट है उसके
सही नहीं नहीं, हम, हमारे केवल इनपुट की बात नहीं, गृह मंत्रालय के पास भी अपना इनपुट होता है, उनके पास भी आईबी है, रा है, बहुत सारे सोर्सेज हैं, उनके जो इनपुट प्राप्त होगा उस आधार पर गृह मंत्रालय फैसले लेगा। लेकिन स्थिति अब काफी बहुत ही सामान्य सी हो गई है और आप देख रहे हैं कि टूरिस्ट का नंबर भी बड़ी तेजी के साथ बढ़ा है वहां पर।
ऐसे में अब पाकिस्तान में जो फिलहाल सिचुएशन है उसकी आपकी रीडिंग क्या है Raksha Mantri के तौर पे?
बहुत दयनीय है पाकिस्तान की स्थिति और पड़ोसी की ऐसी हालत देखकर दया भी आती है कभी-कभी,
मैं हाल में मरियम नवाज का बयान सुन रहा था, वहाँ पे काफ़ी प्रेशर है कि भारत के साथ व्यापार को फिर से शुरू किया जाए। आप क्या सोचते हैं?
है ना। अच्छा होगा, अच्छा होगा कि पाकिस्तान भारत के साथ अपने रिश्ते बेहतर करे, अच्छे करे, आतंक, आतंकवादी गतिविधियों को प्रश्रय देना बंद करे और जो भी आतंकवादी गतिविधियां वहां पर चल रही हैं, आतंकवादियों के जो अड्डे अब भी पाकिस्तान में हैं, कायम हैं, उनको समाप्त करे। यदि अकेले समाप्त नहीं कर सकता है, वो भारत का सहयोग चाहता है और किसी का सहयोग चाहता है तो सहयोग ले, सहयोग करेंगे।
हम लोग ओपन हैं ट्रेड नॉर्मलाइजेशन या ट्रेड रिजम्पशन के लिए,
नहीं नहीं, स्थिति पहले सामान्य होगी तभी।
उसी के बाद, अभी नहीं।
हाँ,
सर, खत्म करने से पहले दो आखिरी सवाल। एक ये कि पिछले दस साल में जब से आप इस सरकार में आए हैं, सबसे बड़ी उपलब्धि आप क्या मानते हैं? कोई ऐसा काम जिसको जिसको आप मानते हैं कि आपकी लेगेसी का ये हिस्सा है कि Rajnath Singh ने सब लोगों के एफर्ट से ये अचीव किया, ये मेरी लेगेसी है जो मैं देश के लिए छोड़।
नहीं नहीं, जो कुछ भी होगी हमारी अचीवमेंट्स, मैं अपनी, अपनी अचीवमेंट्स नहीं मानता हूँ, पूरे गवर्नमेंट की अचीवमेंट, अचीवमेंट मानता हूँ। और मैं मानता हूँ जो हमारी लीडरशिप होती है, जो हमारा प्राइम Minister, प्राइम Minister है, उसका जो विजन है, उसका जो मिशन है, उसका जो पैशन है, उस आधार पर ही किसी भी गवर्नमेंट में काम होते हैं। और मैं कह सकता हूं कि हमारे प्राइम Minister के पास एक अपना विजन है, मिशन है और पैशन है, और उसी कारण जो है भारत का मस्तक आज अंतर्राष्ट्रीय जगत में ऊंचा हुआ है। भारत की प्रतिष्ठा अंतर्राष्ट्रीय जगत में बढ़ी है।
कोई एक ऐसी चीज जो
भारत की इकॉनमी अब पूरे विश्व की टॉप थ्री कंट्रीज में आकर 2027 तक खड़ी होने वाली है।
कोई एक ऐसी चीज़ जिसका आपको खेद है, जो आपको लगता है ये ना होता तो अच्छा होता, या मैं कुछ अलग कर,
कोई खेद नहीं है, कुछ नहीं
आप तो एकदम किसी स्पिरिचुअल गुरु की तरह बोल रहे हैं, कोई खेद नहीं, ऐसे कैसे हो सकता? कोई भी खेद नहीं।
है। नहीं, अध्यात्म में मेरा पूरा विश्वास है, ईश्वर की सत्ता पर मेरा पूरा विश्वास है। मैं ईश्वरवादी हूं, रहूंगा, था, हूं, रहूंगा। मैं छोटा था बचपन में, तब भी मैं हनुमान चालीसा पढ़ता था। आज भी मैं अपना जो भी करना चाहिए धार्मिक मैं करता हूं। मुझे संकोच किसी बात का नहीं है। मैं बहुत प्रोग्रेसिव बनने के चक्कर में नहीं रहता हूं। जो मैं हूं सो हूं।
जो मैं हूं सो हूं और जो मैंने कहा सो कहा।
कहा तो कहा, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जनता को डायरेक्ट विश्वास है, आपका ये मानना है। आपकी कथनी पर आपने राजनाथ जी एक बेहद अहम दिन पर हमारे लिए वक्त निकाला। आपके निवास पर लखनऊ में सैकड़ों लोग बाहर इंतजार कर रहे हैं आपसे मुलाकात करने के लिए, आपको शुभकामनाएं देने के लिए। ऐसे में इतनी मसरूफियत में आपने हमारे लिए वक्त निकाला, बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।